अहाना और मैं उड़ गए हैं और सुबह का साथ बज़रा है बहर सन निकल आया है और आनू एकदम एक्टिबली उड़ गई है आनू हाई बोलो हाई सब को आए बोलो तो छोटी उसा हाई बोलती हो हमेशा सब कहेंगे आनू बहुत शाय है तुम शाय हो क्यों आनू शाय हो क्या चलो चाय बनाए चाय तो हमने अपनी अपनी कार जो है विल्कुल नई करा लिए पेंट करा लिए इसमें जैगवार का तो है अगर किसी को पेंट अच्छा कराना है तो आप अगर लखनों में रहते हैं तो क्रेटी का मोटर चले जाईए उनके पस वे और इतना सुन्दल लग रहे है इतना टच यंद फील इसका इतना सही है जह लग रहे हैसे कार इकन्दम नहीं होई पर चले आनू घर अगर चले है घुमी किन्दी गुमी जाटी गुमी चलो कर दो दर्शक देख में चाहते है कि तुम हलाल हो तो बखरा पहले क्या गलता है कि बखरा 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 बुक्षी है जिन्म के दिये सुचा ही नहीं दर्ग समाने ने मूँगे मस्कुराएं तो मस्कुराने के खर्जु कारें ने आगे अनु अनु क्यों वेच कर लेओ कोई लेकी नहीं जा रहें आनु को इसलीए जल्दी आ गए हो न इसलिए जल्दी आ गए हो ने इसलिए को जल्दी आगए हो न पिसलिए है ठांव है यह लो आज बैज कि अनु चाहिका थे कह बाता रहें पज़ा घ्लकशां कि more कि मारें है कि पर टूप इसको अब है कि एक तो इसकोल में क्या सिखाया अनू कि यह अनू को इन इसम फॉल इंटिफाइंग वाइड अनिमल्स जह आउ और आज का दिन शिरू करते हैं आज जो है आनु के स्कूल में वर्ल्ड स्वाइल डे था और अब मैं आनु को घर चोड़ने जा रहा हूं आज था कि क्लिनिक पर माचुके हैं पर्सों आदू की सरजरी है और हम आज उसकी पूर्ती करने के लिए मौल लेकर जाएंगे इतना कैसे हिंडी का कुछ अज सिरफ पीले हो कि उसकी पूर्ती करने के लिए आज इसको मौल लेकर जाएंगे ताकि मौल में इसको समान कई सारे दिला दे ताकि इसको दर्द का ऐसा प्रवार करने से पहले उसको उसके पूजा करेंगे और उसके बद उसका पहर को धीमे घाटेंगे आज यही सारा पूरक दिन काम करना है एक सीटी स्कैन कराना है और आनु की नानी भी आने वाली है तो आनु एक्साइटेड़ है आनु बोलो क्या बोल नहीं थी सुन्दर नानी नानी सुन्दर नानी चलो बाए मिलते हैं बाद में तुम्हें आसी आ रही है बताओ तुम्हें गुफा में हो क्या कर रही हो आनु मता छिल लही है तुमको आती है मता छिलना थैंक्यू आप अंदर रख दो उसमें उसमें अंदर रख दो अरे वाँ वेरी गुड़ आज का दिन काफी हेट्टिक था और बहुत बहुत जादा भीड़भार थी और आज बहुत परेशान हो गए क्योंकि सुबह होस्पिटल गए उससे पहले आनु को स्कूल छोड़ा फिर वहां से आदू का सीटी स्कैन कराया फिर उसे घर छोड़ा फिर हॉस्पिटल फिर चाम को में डॉक्टर के पास गया था जिन से ऑपरेशन कराना है और अब एक दो दिन में वो डेट देदेंगे और दिन शील भी फाइन वो अराम से वाप कर पाएगी उसके पैर में जो दर दोता है वो नहीं होगा का ग्यारा बच चुका है और आज के व्लॉग की एडिटिंग अल्मोस दन है बस ये वाला पार्ट डाल दोगा और फिर मैं भी सोने जाओंगा आपको सुबह मिलेगा ये व्लॉग अपने अपने यूट्यूब चैनल पे और डोंट फोगेट तो लाइक, शेर, अन्यूट चैनल बगा ये विटूब चैनल बगाइ